नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। किस किस तरह की खबरें हम लोग जम्मू कश्मीर के बारे में सुनते आ रहे हैं और कैसी कैसी बातें अभी हाल तक भी की जाती रही हैं और उनमें मेनली राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो हमारे पड़ोसी देश हैं, यानी पाकिस्तान और चीन भी इस सब में शामिल रहा साजिश में, ये फैलाने में कि जम्मू कश्मीर में तो लोगों के जो मानव अधिकार हैं उनको भी कुचला जा रहा है, जो बेसिक राइट्स हैं वो भी लोगों को नहीं दिए जा रहे हैं, तरह-तरह की अफवाहें। और जब 2019 में 5 अगस्त को जम्मू कश्मीर से 370 हटाया गया था, 35 ए को हटा दिया गया था, तब पाकिस्तान ने अलग-अलग देशों के जो भारतीय उच्चायोग थे या दूतावास थे उनके बाहर जो बवाल किया था और अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में भी जिस तरह के प्रोपेगेंडा चलाए गए थे जम्मू कश्मीर को लेकर के, क्या वो हम भूल सकते हैं? अभी हाल में भी संयुक्त राष्ट्र संघ से लेकर के और जितनी भी उसकी सहयोगी संस्थाएं हैं, मानवाधिकार परिषद है, सिक्योरिटी काउंसिल है, दूसरी जो तमाम संस्थाएं हैं, वहां भी प्रोपेगेंडा किए गए, झूठ बोले गए। लेकिन जम्मू कश्मीर में जो चीजें बदल रही हैं, खास तौर से जो जमीन पर बदल रहा है, उसको आप कैसे झुठला सकते हैं? और अब तो जो सूचनाएं आ रही हैं, विशेषकर पाकिस्तान के कब्जे वाला जो जम्मू कश्मीर का इलाका है या गिलगित बाल्टिस्तान से भी जो खबरें आ रही हैं, वो तो ये बताती हैं कि वहां इस चीज को लेकर के ही अब धरने, प्रदर्शन, असंतोष शुरू हो चुका है कि भारत के पास जो जम्मू कश्मीर है इसमें दिन रात प्रगति हो रही है, विकास के काम हो रहे हैं और वहां पर जो बेसिक सुविधाएं होती हैं वो भी लोगों को उपलब्ध नहीं हैं, जिनमें बिजली, पानी, सड़कें, शिक्षण संस्थान, स्वास्थ्य की सेवाएं, और अब आवाज़ें उठने लगी हैं वहां पर कि हमको पाकिस्तान से आज़ादी चाहिए।
वहाँ चीन के खिलाफ भी लगातार प्रदर्शन हुए, धरने हुए हैं। और यहाँ यहाँ तो नीचे तक विकास के काम हो रहे हैं, गाँव और कस्बों तक विकास के काम हो रहे हैं। जितना पैसा पहुँच रहा है दिल्ली से, वो अब वहाँ लगता हुआ दिखाई दे रहा है। विधानसभा चुनाव की तैयारियाँ तक शुरू हो चुकी हैं, परिसीमन का काम पूरा हो गया है, सात सीटें और बढ़ा दी गई हैं, छह सीटें जम्मू उधमपुर क्षेत्र में, एक सीट घाटी में बढ़ी है। और इसको लेकर के भी फारूक अब्दुल्ला से लेकर के महबूबा मुफ्ती तक के पेट में दर्द हो रहा है। उनको मोदी सरकार के कई अहम फैसले परेशानी बढ़ा रहे हैं उनकी। अभी महबूबा मुफ्ती का एक बयान सुना होगा आप लोगों ने कि महात्मा गांधी का प्रिय भजन जो है वो स्कूलों में बच्चों से क्यों गवाया जा रहा है। यानी अब गांधी के प्रिय भजन में भी इनको सांप्रदायिकता दिखाई देती है, इनको एक साजिश दिखाई दे देती है कि घाटी का हिंदूकरण किया जा रहा है। अभी कुछ और फैसले हुए थे, उनका भी विरोध, जैसे करीब 20 से 25 लाख नए मतदाता बन रहे हैं पूरे जम्मू कश्मीर में, तो उस पर भी इनको परेशानी हो रही है, क्योंकि अब मतदाताओं की संख्या करीब एक करोड़ पहुँच जाएगी। तो बहुत सारी परेशानियाँ हैं। एक और परेशानी बढ़ाने वाला कदम उठा दिया गया है और वो है कि श्रीनगर में, जम्मू कश्मीर की जो राजधानी है, वहाँ पर एक सिनेमा घर, एक मल्टीप्लेक्स खोला जा रहा है, जिसका उद्घाटन कर दिया गया है। और ये खबर आप देख सकते हैं, जिसमें लिखा हुआ है कि तीन दशक बाद श्रीनगर में लौटा मल्टीप्लेक्स का दौर, एलजी मनोज सिन्हा ने उद्घाटन किया। और इस खबर में अगर डिटेल में जाएँ तो जानकारी दी गई है कि मनोज सिन्हा ने श्रीनगर के सोनमर्ग में पहले मल्टीप्लेक्स प्लेक्स सिनेमा उद्घाटन का उद्घाटन कर दिया है। कश्मीर के पहले मल्टीप्लेक्स में 520 सीटों की कुल क्षमता वाले तीन सिनेमा घर होंगे। ये खबर बहुतों के दिलों पर सांप लौटाने का काम करने वाली है। न केवल जो जम्मू कश्मीर में सांप्रदायिक राजनीति के बल पर सत्ता में रहते आए हैं, सत्ता का स्वाद चखते आए हैं, बल्कि सीमा पार बैठे हुए जो साजिश रचने वाले हैं और वहाँ की सरकार से लेकर के आर्मी और जो आतंकवादी संगठन और उनके सरगना हैं, उन सब के लिए भी ये परेशानी का सबब बनने जा रहा है। इसके अलावा जो अंतर्राष्ट्रीय मीडिया, पश्चिम का मीडिया, जम्मू कश्मीर में मानव अधिकारों को लेकर के और दूसरी चीज़ों को लेकर के बेवजह के शिगुफे छोड़ता रहा, प्रोपेगेंडा करता रहा, उनके लिए भी ये खबर किसी सदमे से कम नहीं है। खबर ये, डिटेल खबर का ये है कि मनोज सिन्हा ने उद्घाटन करते हुए इस मल्टीप्लेक्स का ये कहा कि वो दिवंगत अभिनेता शम्मी कपूर को इस अवसर पर श्रद्धांजलि देते हैं। विज्ञान अगर खोज है तो कला उसकी अभिव्यक्ति है। जिन्हें लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने की ज़िम्मेदारी दी गई थी, उनका इशारा समझ लीजिए किन की तरफ़ है। उन्होंने इसके विपरीत काम किया, लेकिन अब समय बदल गया है। और जो प्रतिष्ठित निजी स्कूल चैन के मालिक हैं विजय धर, उन्होंने कहा कि मल्टीप्लेक्स को मंगलवार को आमिर खान अभिनीत लाल सिंह चड्ढा की विशेष स्क्रीनिंग के साथ जनता के लिए खोल दिया जाएगा। यानी आज ही लाल सिंह चड्ढा की विशेष स्क्रीनिंग होगी और उसको छोड़, खोल दिया जाएगा। 30 सितंबर से ऋतिक रोशन और सैफ की जो फ़िल्म आ रही है, रिलीज़ हो रही है, विक्रम वेधा, उसकी स्क्रीनिंग के साथ इसमें नियमित शो शुरू हो जाएँगे। और ये जो विकास धर की जो कंपनी है, टकसाल हॉस्पिटलिटी प्राइवेट लिमिटेड, इसने मार्च 2020 में, याद रखिए 5 अगस्त 2019 को 370 हटा था और इसके अगले साल इन्होंने मार्च 2020 में आवेदन कर दिया था कि हम यहाँ मल्टीप्लेक्स बनाना चाहते हैं श्रीनगर में। कुछ और जगहों पर भी बनाने की योजना है। जून 2020 में, यानी तीसरे महीने में इनको अनुमति मिल गई थी और ये जो परिवार है विकास धर का, ये जम्मू कश्मीर का एक वेल नॉन परिवार है। और करीब करीब 300 किलोमीटर दूर जाना पड़ता था लोगों को अगर उनको सिनेमा देखना है। जम्मू जाइए, श्रीनगर से चल करके।
और सिनेमा हॉल जो बंद किए गए थे वो नब्बे के दशक में बंद किए गए थे, जब आतंकवादियों के निशाने पर वो आ गए थे। और एक ऐसी पूरी पीढ़ी है इस समय जम्मू कश्मीर में, ख़ास तौर से घाटी में, जिनको पता ही नहीं है कि सिनेमा हॉल होता कैसा है, मल्टीप्लेक्स कैसे होते हैं। वो बस न्यूज़ में देखते हैं या भारत के दूसरों ही दूसरे हिस्सों के जो मल्टीप्लेक्स है, जो सिनेमा घर है, उनके बारे में सुनते हैं, पढ़ते हैं। अब ये ऐसा अवसर आया है जब वो सिनेमा घर जा कर के, मल्टीप्लेक्स जा कर के सिनेमा देख पाएंगे, अपने पसंदीदा जो अभिनेता अभिनेत्री हैं उनकी फिल्में देख पाएंगे। 1990 में आतंकी संगठनों की जो धमकियां थी और जो हमले थे, उनकी वजह से कि लोगों को और नुकसान ना उठाना पड़े, सिनेमा घर बंद कर दिए गए थे, वो बर्बाद हो गए, उजड़ गए। और उसके बाद जितनी सरकारें आई, राज्य में भी और केंद्र में भी, किसी ने ये साहस नहीं किया कि वहाँ पर सिनेमा घर दोबारा से शुरू किए जाएं, क्योंकि फिर उसी तरह की हिंसा की आशंका थी। अगर हम बात करें तो नौ सिनेमा घर तो अकेले श्रीनगर में ही थे एक दौर में, और इनके नाम भी यहाँ पर दिए गए हैं। रीगल है, पैलेडियम है, खयाम है, फिरदौस है, शाह नाज, नीलम, शिराज और ब्रॉडवे। यानी नौ सिनेमा घर किसी दौर में श्रीनगर में हुआ करते थे और ये अच्छी खासी भीड़ एक समय में उमड़ती थी सिनेमा देखने के लिए। लेकिन कभी ये सुध नहीं ली गई। फारूक अब्दुल्ला के बारे में कहा जाता है कि 1999 में इनकी सरकार ने रीगल, नीलम और ब्रॉडवे को खोलने की कोशिश की थी, लेकिन उसी साल सितंबर में जो रीगल है उस पर ग्रेनेड से हमला कर दिया गया और एक व्यक्ति की मौत हो गई, बारह घायल हो गए। तो उसके बाद जो है फिर किसी ने ये हिम्मत ही नहीं की कि दोबारा से सिनेमा घर शुरू किए जाएं। लेकिन आप जानते हैं कि अगस्त 2019 के बाद घाटी में कितना बड़ा काम हुआ है।
न केवल अलगाववादियों पर मुश्कें कस दी गई, बल्कि आतंकवादी और उनके जो सरगना हैं उनको भी चुन चुन करके मारा गया। अब तो ये कहा जाता है कि पूरी घाटी में ही मुश्किल से सौ आतंकवादी बचे होंगे और उनके लिए भी टारगेट तय कर दिया गया है, अगले एक सवा साल में उनको भी ख़त्म कर दिया जाएगा। तो ऐसे में जो इस समय माहौल बदल रहा है, उसी के मद्देनज़र सरकार ने अब वहाँ मल्टीप्लेक्स शुरू करने का अहम फैसला लिया है। लेकिन हमें नहीं भूलना चाहिए कि सीमा पार जो लोग बैठे हुए हैं, भारत विरोधी जम्मू कश्मीर को हड़पने की चाह रखने वाले, वो इस मुहिम को पलीता लगाने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ेंगे। इसलिए सरकार को विशेषकर मल्टीप्लेक्स की सुरक्षा के विशेष इंतजाम करने पड़ेंगे। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।